आपके पास Realme 11 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप Facelock सेट कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो Facelock सेट करने के लिए जाएंगे आप setting पे, स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे इस टाइप से ऑप्शन आएगा, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको फेस पे क्लिक कर लेना है, एग्री पे क्लिक कर देंगे और जो भी आपके फ़ोन का लॉक है अपने फ़ोन का लॉक एंटर कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू करना है, कैमरा ओपन हो जाएगा, फेस सामने लेके आएंगे और इसने डिटेक्ट कर लिया है। इसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। Facelock आपका लग चुका है, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। स्क्रीन लॉक के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं, मतलब इसको तो बंद ही नहीं करना है, अदरवाइज Facelock आपका काम नहीं करेगा। ऐप लॉक के लिए इसे ऑन कर सकते हैं और प्राइवेट सेफ के लिए अगर ऐप लॉक लगा है तो आप बस इसे ऑन कर लीजिएगा, Facelock से भी ऐप लॉक खुल जाता है। और इसके बाद यहाँ पे अगर स्वाइप वाला ऑप्शन चाहिए तो इसे ऑन कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे ब्राइटन स्क्रीन का ऑप्शन आ जाता है, जैसे स्क्रीन की लाइट अगर मतलब Facelock अच्छे से काम नहीं कर रहा तो इसे ऑन कर देंगे तो फेस यहाँ पे स्क्रीन ब्राइटनेस हो जाएगी और यहाँ पे, अ, Facelock अच्छे से काम करेगा। ठीक है, तो मैं इसको बंद करके रखती हूँ, जब काम होता है तभी ऑन करना है इसको, अदरवाइज़ बैटरी ड्रेन होती है। Required eyes to be open, ये ऑप्शन उन लोगों के लिए होता है जैसे कि कई लोग डिसेबल पर्सन होते हैं, उनकी आइज़ प्रॉपर ओपन नहीं हो पाती है, तो वो ये चीज़ अ, बंद करके भी यूज़ कर सकते हैं Facelock, और नॉर्मल यूज़र्स ऑन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे हम फेस अनलॉक देखते हैं, देख सकते हैं कि यहाँ पे ये डायरेक्टली खुल रहा है। वो जो स्वाइप वाला ऑप्शन बताया था ना, अगर उसको ऑफ कर देते तो आपको स्वाइप करने का ऑप्शन मिल जाता। ठीक है, चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।